नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी के बिहार के सबसे बड़े न्यूज चैनल में। इस वक्त की सबसे बड़ी Breaking News यहां आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव का समस्या और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लालू प्रसाद यादव के फेफड़े के अंदर पानी भर चुका है, स्वास्थ्य लगातार गिर रहा है, जिसको लेकर बेहद बड़ी खबर आ रही है और लालू प्रसाद यादव को रिहा करने का मांग भी उठने लगा है। तो बेहद बड़ी खबर है, मात्र पांच मिनट के अंदर आपको विस्तार से पूरी जानकारी देंगे। वहीं नीतीश कुमार ने लालू यादव के बारे में यह कहा, लालू यादव के बारे में नीतीश कुमार ने साफ कहा कि काफी चिंता हो रही है और लालू प्रसाद यादव के स्वस्थ होने का कामना करता हूं, लेकिन मेरी बात फोन पे नहीं हुई। तो इसको लेकर बेहद बड़ी खबर आ रही है। साथ ही साथ जी हां, आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने साफ तौर पे कह दिया कि नीतीश सरकार बोलतियों को बंद करना चाहती है, नीतीश सरकार के खिलाफ कोई कुछ ना बोले, इसलिए इस कानून को लाया गया। तो यह बेहद बड़ा खबर है और साफ तौर पे जी हां, आपको बता दें आरजेडी ने बड़ा आरोप लगाया नीतीश कुमार के खिलाफ। साथ ही साथ आज की बड़ी खबर जी हां, आपको बता दें कि ममता बनर्जी के रैली में जी हां, ममता बनर्जी और प्रधानमंत्री मोदी एक मंच पर दिखाई दिए, जहां पर ममता बनर्जी ने भाषण देने से मना कर दिया। तो इसको लेकर बेहद बड़ी खबर आ रही है। तो मात्र पांच मिनट के अंदर आपको विस्तार से पूरी खबर देंगे। साथ ही साथ जी हां, आपको बता दें कि बिहार के प्रदेश अध्यक्ष के घर के सामने मिली शराबबंदी के बाद में भी खाली शराब की बोतलें और इसको लेकर सियासत शुरू हो गया है। बिहार में शराबबंदी कानून का उड़ रहा है धजिया। तो बेहद बड़ा खबर है, मात्र पांच मिनट के अंदर विस्तार से बताएंगे। साथ ही साथ ईवीएम मशीनों से इस बार होगी चुनाव, पंचायती राज चुनाव को कराए जाने की शुरुआत कर दी गई है। ईवीएम मशीनों से इस बार चुनाव कराया जाएगा। पूरी जानकारी देंगे कि इस बार का चुनाव में क्या कुछ अलग अलग होने वाला है। तो सभी खबरों को एक एक कर विस्तार से बताएंगे। उससे पहले वीडियो को मात्र एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें, हमारी मेहनत का फल वीडियो को लाइक करने से मिलता है, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। आइए बढ़ते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की ओर। लालू प्रसाद यादव को अच्छे इलाज के लिए पटना से, सॉरी रांची से रिम्स में, रिम्स हॉस्पिटल से सीधे एम्स के अंदर ट्रांसफर कर दिया गया है और दिल्ली एम्स में लालू यादव की इलाज चल रही है। जी हां, बेटे मौजूद है, साथ ही साथ पत्नी भी मौजूद है लालू प्रसाद यादव की, और वहीं उनके बेहतर इलाज हो सकता है। और एयर एम्बुलेंस से, जी हां, आपको बता दें एयर एम्बुलेंस से लालू प्रसाद यादव को लेकर के दिल्ली गया गया। साथ ही साथ उनके फेफड़ों के अंदर पानी भर चुका है, जिससे सांस लेने में तकलीफ हो रही है लालू प्रसाद यादव को। और लगातार जी हां, लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य को लेकर चिंताजनक स्थिति बना हुआ है आरजेडी में। आरजेडी के कई नेताओं ने साफ तौर पे कुछ बोलने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि देश के बड़े एक नेता है लालू प्रसाद यादव और एक देश के बड़े नेता के साथ जिस तरीके से व्यवहार हो रहा है, उनको रिहा नहीं किया जा रहा है, ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है। तो बेहद बड़ी खबर है, लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव ने भी अब मुहिम छेड़ दिया है कि लालू प्रसाद यादव को रिहा किया जाना चाहिए। ट्विटर के माध्यम से इस बात को जी हाँ रिहा करने की मांग की गई और एक लाख से ज्यादा बार उसको शेयर किया गया। तो लालू प्रसाद यादव की अगर आप भी रिहाई चाहते हैं, चाहते हैं कि जेल से बाहर आए और जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाएं, तो वीडियो को लाइक कर अपना समर्थन दर्ज जरूर करें। तो बेहद बड़ी खबर है आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव लगातार समस्या से घिरते हुए नजर आ रहे हैं। एक तरफ बीमारी तो दूसरी ओर जेल मैनुअल की, जी आपको बता दें अलग अलग स्कीमें। अब जी हाँ, रांची जेल मैनुअल ने साफ कर दिया है कि लालू प्रसाद यादव को एक महीने का इलाज करने के लिए छुट्टी दी गई है। एक महीने के लिए वो दिल्ली रहकर अपना इलाज करा सकते हैं, लेकिन लालू प्रसाद यादव के स्वास्थ्य में वृद्धि नहीं हुई तो और ज्यादा दिनों तक लालू प्रसाद यादव को वहां रखा जा सकता है। तो बेहद बड़ी खबर है, लालू प्रसाद यादव दिल्ली पहुंच चुके हैं और जी हाँ, एम्स में उनकी इलाज लगातार हो रही है। डॉक्टरों की टीमों ने इस बार लालू प्रसाद यादव को इलाज साफ तौर पे करना शुरू कर दिया है। आइए बढ़ते एक और बड़ी खबर की ओर। जी आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी और साथ ही साथ ममता बनर्जी एक रंगमंच, जी आपको बता दें एक स्टेज पर दिखाई दिए और वहीं स्टेज से साफ साफ जी हां ममता बनर्जी ने कहा कि आमंत्रण करके अगर मुझे जी हां इस तरीके से व्यवहार किया गया जो, तो इसको लेकर मैं काफी दुखी हूं। जी आपको बता दें कि ममता बनर्जी जब स्टेज पर चढ़ी भाषण देने के लिए, उसी समय जय श्री राम के नारे गूंजने लगे और ममता बनर्जी आग बबूला हो गई, जिसको देखते हुए उन्होंने कुछ भी बोलने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि अपनी प्रतिष्ठा का हनन नहीं कर सकते। बेंगलोर के अंदर भाषण देते हुए उन्होंने कहा कि रंगमंच जो आपको बता दें कि मंच पर आयोजित जी हाँ, ये प्रधानमंत्री के आयोजन में उन्होंने आकर बहुत अच्छी काम की, लेकिन जिस तरीके से उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया इसको लेकर उन्होंने साफ तौर पर निंदा की। तो प्रधानमंत्री मोदी जी हाँ कोलकाता पहुंचे और वहां पर जी हाँ ममता बनर्जी एक साथ दिखाई दिए। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी सम्मानजनक जी आपको बता दें कि सम्मान दिया उनको और काफी अच्छे तरीके से ममता बनर्जी का स्वागत किया गया, लेकिन ममता बनर्जी को यह रास नहीं आया। ममता बनर्जी ने साफ तौर पे जी हाँ बहुत ज्यादा आग बबूला हो गई। जब जय श्री राम के नारे ममता बनर्जी के आंखों के सामने लगने लगे तो साफ तौर पे जी आपको बता दें कि ममता बनर्जी आग बबूला हो गई। तो इसको लेकर बेहद बड़ी खबर है और लगातार ये पहली बार चुनाव से पहले ये पहली बार जब ममता बनर्जी और जी हाँ प्रधानमंत्री मोदी एक स्टेज पर दिखाई दिए। आइए बढ़ते एक और बड़ी खबर की ओर। जी हाँ राबड़ी देवी फूट फूट कर रोई। लालू प्रसाद यादव से मिलने के बाद में राबड़ी देवी ने लगातार रोना शुरू कर दिया। राबड़ी देवी ने साहब पहले भी बताया है कि लालू प्रसाद यादव को जिस तरीके से फंसाया गया इसके बारे में उन्होंने पहले भी कहा है और साफ तौर पे उन्होंने उनकी कहना है कि कोई बेहतर इलाज हो, इसी की मैं कामना करूंगी। और साथ ही साथ राबड़ी देवी दिल्ली पहुंच चुकी हैं, लालू प्रसाद यादव के साथ राबड़ी देवी हैं और लगातार उनके स्वास्थ्य और सेवा भावना में लगी हुई है। तो राबड़ी देवी साफ तौर पे लालू प्रसाद यादव को देखते देखते रो पड़ी थी और रांची के अंदर जब राबड़ी देवी ने रोना शुरू किया तो यह बेहद बड़ी खबर आ रही है, जब ये इमोशनल हो गए सभी परिवार लालू प्रसाद यादव को देखकर इमोशनल हो गए। एक तरफ लालू प्रसाद यादव की स्वास्थ्य काफी ज्यादा बिगड़ती हुई नजर आ रही है और देश के अंदर एक अलग ही माहौल बना हुआ है। जी हाँ, देश की कई जनता जो लालू यादव की फैन है, जो लालू यादव को चाहने वाले हैं, जो लालू यादव को दिलों में लेकर चलते हैं, उन्होंने साफ तौर पे जी हाँ स्वस्थ होने की जल्दी से जल्दी भगवान से कामना किया, दुआ प्रार्थना करना शुरू कर दिया है। तो लालू प्रसाद यादव को रिहा करने की भी मांग शुरू हो गई है। लालू प्रसाद यादव को जल्दी से जल्दी रिहा किया जाए, इसकी मांग शुरू हो गई है। अब देखने वाली बात यह है कि अब लालू प्रसाद यादव को रिहा कब किया जाएगा। लेकिन राबड़ी देवी जब लालू प्रसाद यादव को देखी तो रोने लगी, फूट फूट कर रोने लगी और उन्होंने अपना आंसू रोक नहीं पाई। तो राबड़ी देवी साफ तौर पे अपने आंसू को रोकने में असफल रही और रोक नहीं पाई थी। वहीं आज की एक और बड़ी खबर की ओर बढ़ते हैं। जी आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने जी हाँ मीडिया के सामने बातचीत करते हुए कहा कि लालू प्रसाद यादव के अच्छे स्वास्थ्य का कामना करता हूं, जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाएं, इसकी मैं कामना करता हूं। और साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार की राजनीतिक करियर एक ही साथ शुरुआत हुई थी। लालू प्रसाद यादव और साथ ही साथ जी हाँ नीतीश कुमार अपने राजनीतिक करियर को एक साथ शुरुआत किए थे और कभी भी उन्होंने यह भी कहा कि विपक्ष में रहे या पक्ष में रहे, हमने दोनों टाइम उनकी जी हाँ इलाज और स्वास्थ्य के अच्छी कामना की है और हमेशा से मैं उनका अपडेट लेता रहता हूं। लेकिन कुछ समय पहले से मैंने फोन करना बंद कर दिया। जब मीडिया के सामने कुछ लोग आकर बोलने लगे उसके बाद में मैंने साफ तौर पे कुछ भी फोन करके बातें करने से मना कर दिया। तो इसको लेकर ये साफ तौर पे नीतीश कुमार ने निशाना साधा था जहां तेजस्वी यादव पर। तेजस्वी यादव को साफ ट्रोल करते हुए उन्होंने लिखा कि मैं कभी भी अब फोन पे बातें नहीं करता, मैं पहले क्या करता था और साथ ही साथ मैं लालू प्रसाद यादव का अच्छे स्वास्थ्य का कामना करता हूं, ईश्वर से प्रार्थना करूंगा कि ईश्वर उन्हें जल्दी से जल्दी ठीक कर दे, जिससे कम से कम वो अच्छे ढंग से रह सके। तो लालू प्रसाद यादव की अच्छी स्वास्थ्य की कामना की है नीतीश कुमार साफ साफ शब्दों में। आइए बढ़ते एक और बड़ी खबर की ओर। जी आपको बता दें कि मंत्री के घर के सामने खाली बोतल क्या कर रही है भाई, तो इसको लेकर बड़ा भूचाल मच गया है। जी हाँ आपको बता दें कि शराबबंदी कानून जी लागू हो चुका है, बिहार के अंदर संपूर्ण शराबबंदी है, लेकिन संपूर्ण शराबबंदी की धज्जियां उस समय उड़ने लगी जब मंत्रियों के घरों के सामने शराब की खाली बोतलें मिलने लगी। abp news के मुताबिक जी हाँ आपको बता दें abp news और साथ ही साथ आरजेडी ने साफ तौर पर आरोप लगाया कि नीतीश सरकार विफल रही है, नीतीश सरकार ने शराबबंदी को लागू कर सिर्फ और सिर्फ जी हाँ, काले कानून यानी काले धंधों को और ज्यादा बढ़ावा दिया है। साथ ही साथ आरजेडी ने यहां तक कहा कि अगर ये भी सोशल मीडिया पर आकर कहना गुनाह है तो सबसे पहले गिरफ्तारी मेरी होनी चाहिए, क्योंकि अब तो पत्रकार भी दिखाने लगे हैं कि किस तरीके से मंत्रियों के घरों के सामने यह शराब की बोतलें पाई जाती हैं और शराब चलता रहता है। तो कुछ लोगों से एबीपी के संवाददाता ने जब बातचीत की तो उन्होंने कहा कि यहाँ चलता रहता है और कचड़ों के ढेर पर इसी तरीके से शराब की खाली बोतलें हमेशा देखने को आपको मिलती रहेगी। तो शराबबंदी कानून बिहार में है, बिहार में आप शराब को नहीं पी सकते हैं, ना तो शराब को आप ला सकते हैं, लेकिन संपूर्ण शराबबंदी कानून के बावजूद भी मंत्रियों के घरों के सामने कूड़े और कचड़े के ढेर पर शराब की खाली बोतलों का मिलना ही लाजमी हो गया है और जिसको लेकर विपक्षी पार्टियों ने सरकार के ऊपर निशाना साधना भी शुरू कर दिया है। सरकार से यह पहला सवाल कि सरकार क्या कर रही है, क्या अपने मंत्रियों को भी नहीं संभाल सकती, क्या जो उनके मंत्री शराब पीते हैं उनको कैसे संभाल सकती है और संभाल के दिखाए। तो यह बेहद बड़ा खबर है, शराबबंदी कानून के बाद में भी शराब बिहार में धड़ल्ले से चालू है। आज के लिए इतना ही, हमारे साथ बने रहेगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।